सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 6 जनवरी के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी जनवरी 2023 में आयोजित कोलकाता पुस्तक मेले का थीम देश कौन सा है? तो आंसर होगा स्पेन। तो इंटरनेशनल कोलकाता बुक फेयर जिसका आयोजन 31 जनवरी से 12 फरवरी 2023 तक किया जाएगा। कहां पर? कोलकाता के पास साल्ट लेक में स्थित सेंट्रल पार्क मेल ग्राउंड में, जिसे बोई मेला प्रांगण नाम दिया गया, वहां पर इसका आयोजन होगा। ये इसका 46th नंबर का संस्करण है और स्पेन इस बार थीम देश है, ये आपको याद रखना है। और पहली बार बंगाल की दुर्लभ पुंथियों यानी कि पुरानी हस्तलिखित पांडुलिपियों का भी यहाँ पे प्रदर्शन किया जा रहा है। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा अभी 2022 में अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड हस्तशिल्प मेले का आयोजन हुआ था, जो कि इसका 35वां संस्करण था, फरीदाबाद हरियाणा में। उसमें भागीदार देश था उज्बेकिस्तान और थीम State था जम्मू कश्मीर। स्पेन की कैपिटल होती है मैड्रिड, प्रधानमंत्री हैं पेड्रो सांचेज। और अभी आपको याद भी होगा स्पेन ने एक नया ट्रांसजेंडर कानून भी पारित किया था। उसमें क्या था कि 16 साल के ऊपर का कोई भी व्यक्ति अपना लिंग बदल सकता है। अभी FIFA अंडर 17 वर्ल्ड कप का आयोजन हुआ था 2022 में, भारत में हुआ था, जिसको स्पेन ने जीता था कोलंबिया को हराकर। और इसी तरह से अभी जो नवंबर में तिरपनवा international film festival of India का आयोजन हुआ था गोवा में, वहां पे Satyajit Ray life time achievement award ये किसे मिला था? एक स्पेनिश डायरेक्टर थे कार्लोस सोरा को। अभी 2022 में नाटो समिट की बैठक कहाँ पे हुई थी? मैड्रिड स्पेन में हुई थी। तो ये भी सारे पॉइंट्स याद रखना। आप बढ़ते हैं आगे। तो गाइज 5 जनवरी के daily current affairs quiz के रिजल्ट आ चुके हैं। वैसे नाम तो केवल टॉप 5 स्टूडेंट्स का ही लेना होगा, लेकिन आप सभी ने अच्छी कोशिश की है। मेन मकसद है इन क्वेश्चंस की आपसे प्रैक्टिस करवाना। पहले इन स्टूडेंट्स के नाम देख लेते हैं। तो टॉप पर है अनुरोध, सेकंड पे है अतुल, फिर है ऋषिकेश, फिर है ब्रिजेश और है मोहम्मद अफजल। आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। और अगर आप में से कोई अभी तक Quiz नहीं लगा रहे हैं तो Quiz जरूर लगाएं, क्योंकि आपको बता दूं ये जो हम पढ़ रहे हैं ये तो Quiz आपको मिलेगा ही सही। इनके अलावा मैं क्या कर रहा हूं, वहां पे 5-6 क्वेश्चन पुराने Current Affairs के भी ऐड करके वहां पे रख रहा हूं, ताकि जब आप Quiz लगाएं तो आपका दिमाग पे थोड़ा सा जोर लगे, वो एक्टिव हो जाए, यानी कि पुराना आपका रिविजन होता हुआ चले, ताकि एग्जाम टाइम में आपको दिक्कत ना आए। Crack EXAM Application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और सेशन अच्छा लग रहा है लाइक करके शेयर जरूर कर देना। अभी बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए अभी राजस्व पुलिस प्रणाली को समाप्त करने वाला राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा उत्तराखंड। अब इसका मतलब क्या हो गया? देखो एक्चुअली में यहाँ पे लगभग 150 साल पहले यानी कि अंग्रेजों ने इस सिस्टम को शुरू किया था, जिसमें क्या होता था कि राजस्व विभाग के जो सिविल अधिकारी या पटवारी होते थे वो ही पुलिस की तरह अपराधियों की जांच करते थे, उन्हें गिरफ्तार करते थे। ये सब शक्तियां उनके पास थी। और ऐसा ही सिस्टम आज भी यहाँ पे है, पर अभी उसे समाप्त कर दिया गया और अब सभी राजस्व गांव नियमित पुलिस व्यवस्था के अधीन हो गए हैं। मतलब अब उत्तराखंड के 1800 राजस्व गांव में कानून जो व्यवस्था है वो राज्य पुलिस संभालेंगी। पुराना सिस्टम खत्म कर दिया गया। अच्छा, पुलिस से आपको याद आएगा, अभी छत्तीसगढ़ की पुलिस के निजता अभियान को अमेरिका का प्रतिष्ठित आईएसीपी पुरस्कार मिला था। और अगर आपको याद हो तो भांग की खेती को खत्म करने के लिए बताओ किस राज्य पुलिस ने ऑपरेशन परिवर्तन को शुरू किया, तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश पुलिस ने। अच्छा, देश की पहली महिला डीजीपी कौन थी? कंचन चौधरी भट्टाचार्य थी, जिनका निधन हो चुका है। अभी गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस आयुक्त कौन बनी थी? कला रामचंद्रन बनी थी। और इसी तरह से आपको याद होगा असम पुलिस की पहली महिला महानिरीक्षक कौन बनी थी? वॉयलेट बरुआ। अब बात वैसे यहाँ पे उत्तराखंड की है तो ये रहा मैप में उत्तराखंड। देखो इसकी दो कैपिटल है, इसकी जो विंटर कैपिटल है वो देहरादून है और इसकी जो समर कैपिटल है वो गैरसैंण है। मुख्यमंत्री कौन है? पुष्कर सिंह धामी और गवर्नर हैं गुरमीत सिंह। अभी हमने पढ़ा था कि विश्व स्तरीय कयाकिंग कैनोइंग अकादमी ये कहाँ पे स्थापित होगी? उत्तराखंड के टिहरी में। अभी उत्तराखंड सरकार ने मुख्यमंत्री लखपति दीदी योजना को शुरू किया था। और याद रखना, प्री प्राइमरी लेवल पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य उत्तराखंड है। अभी अक्टूबर 2022 में एक युद्ध नाम का एक्सरसाइज हुआ था उत्तराखंड के औली में, भारत और अमेरिका के बीच में। और अभी उत्तराखंड सरकार ने सभी जिलों में एक एक संस्कृत गांव विकसित करने की भी घोषणा की है। और हमने पढ़ा था कि उत्तराखंड के देवस्थल में देश का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप भी स्थापित किया गया। अभी उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर बने थे ऋषभ पंत और अक्षय कुमार भी बने थे। भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र ये किस राज्य में खोला गया? उत्तराखंड में। और देश के पहले एरोमेटिक गार्डन इसका उद्घाटन भी हुआ उत्तराखंड में, उत्तराखंड के हल्द्वानी में। इसी तरह से भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी खुली है उत्तराखंड के रानीखेत में। उत्तर भारत का पहला आर्किड संरक्षण केंद्र खोला गया उत्तराखंड के चमोली जिले में। भूकंप अलर्ट Application को लॉन्च करने वाला पहला राज्य ये भी उत्तराखंड है। इस Application को आईआईटी रुड़की ने बनाया। और भारत का पहला फॉरेस्ट हीलिंग सेंटर कहाँ पे खुला? ये उत्तराखंड के रानीखेत में खुला। उत्तराखंड ने ही घरों की पहचान चेली का नाम योजना शुरू की थी। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना शुरू की थी। नंदा गोरा योजना शुरू की थी। वात्सल्य योजना शुरू की थी। और उत्तराखंड में ही मनाया जाता है हरेला उत्सव। और हरेली उत्सव ये छत्तीसगढ़ का है, याद रखना ये भी। वैसे भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क ये उत्तराखंड में स्थापित किया गया। भारत का पहला मॉस गार्डन ये उत्तराखंड के नैनीताल जिले में मिलेगा। और उत्तराखंड में एक दिन के लिए मुख्यमंत्री कौन बनी थी? सृष्टि गोस्वामी। राजाजी टाइगर रिजर्व यहाँ मिलेगा। जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व आपको यहाँ पे मिलेगा। टिहरी डैम आपको यहाँ पे मिलेगा। और किस नदी पर है ये? भागीरथी नदी पर है। तो याद रखना ये सारे पॉइंट्स। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, दुनिया की सबसे लंबी नदी क्रूज जिसका नाम है गंगा विलास, ये वाराणसी और किसके बीच शुरू हुई है? तो आंसर होगा डिब्रूगढ़। तो याद रखना, ये दुनिया का सबसे लंबा रिवर क्रूज है जिसका नाम क्या है? गंगा विलास है। और ये किसके किसके बीच चलेगी? तो उत्तर प्रदेश के वाराणसी और असम के डिब्रूगढ़ के बीच में। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी 13 जनवरी 2023 को इसे लॉन्च करेंगे। ये क्रूज विश्व धरोहर स्थलों सहित 50 से अधिक महत्वपूर्ण वास्तुशिल्प स्थलों पर रुकेगा, क्योंकि ये भारत और बांग्लादेश की नदियों के माध्यम से यात्रा करेगा। ये क्रूज 50 दिनों में 3200 किलोमीटर की दूरी तय करेगा। इसकी क्षमता 50 यात्रियों की होगी और ये क्रूज भारत और बांग्लादेश में 27 नदी प्रणालियों से होकर गुजरेगा। तो इस क्रूज का नाम आपसे पूछा जा सकता है, गंगा विलास, और किसके किसके बीच चलेगा ये? वाराणसी और डिब्रूगढ़, ये याद रखना। अब देखो, जैसे ही मैंने वाराणसी बोला, आपको वाराणसी से दो तीन फैक्ट्स याद होने चाहिए जिनका संबंध आपके Current Affairs से है। जैसे कि अभी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की पहली कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल बनी है वाराणसी 2022-23 के लिए। उसके अलावा अभी नवंबर 2022 में प्रधानमंत्री गति शक्ति मल्टी मॉडल जल मार्ग शिखर सम्मेलन का आयोजन ये हुआ वाराणसी में। और अभी दिसंबर 2022 में यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया? वाराणसी में। और रोपवे सेवाओं को सार्वजनिक रूप से उपयोग करने वाला पहला शहर ये वाराणसी है। अच्छा, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए राष्ट्रीय जल मार्ग वन ये किस नदी पे है? गंगा नदी पे है। और ये सबसे बड़ा है, कहाँ से कहाँ तक है? तो प्रयागराज से हल्दिया तक। और राष्ट्रीय जलमार्ग दो ये किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी। ये धुबरी से सदिया तक है असम में, ये भी याद रखना। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी किस देश ने 1 जनवरी 2023 को अगले छह महीने के लिए यूरोपीय संघ, यूरोपियन यूनियन परिषद की अध्यक्षता संभाली है? तो आंसर होगा स्वीडन। तो याद रखना, स्वीडन ने 1 जनवरी 2023 से अगले छह महीनों के लिए यूरोपीय संघ की अध्यक्षता संभाली है। और वैसे मैं आपको बता दूं कि 1995 में यूरोपीय संघ में शामिल होने के बाद से स्वीडन ने एक तो 2001 और एक 2009 में अध्यक्ष पद संभाला था। स्वीडन, इसकी कैपिटल होती है स्टॉकहोम, करेंसी है स्वीडिश क्रोना और प्रधानमंत्री हैं उल्फ क्रिस्टरसन। और क्रोएशिया आपको जरूर याद आएगा, ये यूरोपियन यूनियन में शामिल होने वाला तो 27वां देश है जो कि 2013 में ये शामिल हो गया था, लेकिन यूरो करेंसी को अपनाने वाला अभी ये 20वां देश बना है, ये आप जरूर याद रखना।
बाकी यूरोपियन यूनियन 27 मेंबर देश है। हेडक्वार्टर इसका मिलेगा आपको ब्रुसेल बेल्जियम में। और अभी आपको याद होगा यूरोपीय संघ के संसद के अध्यक्ष कौन बनी थी? रॉबर्टा मेट्सोला बनी थी। नया अपॉइंटमेंट है तो इनका नाम याद रखना, और ये माल्टा देश से है, ध्यान रखना। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में चुनाव आयोग ने किसे बिहार का State आइकॉन बनाया? तो आंसर होगा मैथिली ठाकुर को। तो अभी भारत के निर्वाचन आयोग ने बिहार के लोक गायिका मैथिली ठाकुर को अपना State आइकॉन बनाया है। मैथिली ठाकुर ये 2024 लोकसभा चुनाव से पहले मतदाताओं के बीच जागरूकता अभियान चलाएंगी। और ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी चुनाव आयोग ने 2019 में मैथिली ठाकुर को उनके दो भाइयों के साथ मधुबनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था। बाकी प्राजक्ता कोली अभी भारत की पहली संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम की युवा जलवायु चैंपियन ये बनी थी। और उत्तराखंड की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष बनी थी रितु खंडूरी। और गुजरात विधानसभा की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष कौन बनी थी? नीमाबेन आचार्य बनी थी। बाकी देखो, अगर चुनाव आयोग की बात करते हैं तो स्थापना होती है 25 जनवरी 1950 को, और यही कारण है कि 25 जनवरी को हम नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाते हैं। वैसे 25 जनवरी को नेशनल टूरिज्म डे भी होता है। और वर्तमान में हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? राजीव कुमार है 25वें नंबर के। अभी आपने पढ़ा था इलेक्शन कमीशन इंडिया ने गरुड़ Application को लॉन्च किया था, और इन्होंने किसे अपना नेशनल आइकॉन बनाया अगर ये पूछेंगे तो पंकज त्रिपाठी को। और आपको पता है दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश के टशीगंग में। और अभी चुनाव आयोग ने त्रिपुरा में 90% से अधिक मतदान करने के लिए मिशन 929 को लॉन्च किया था। चलो एक प्रश्न आपके लिए छोड़ रहा हूं, भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे ये बताइए, हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी जनवरी 2023 में हिमाचल विधानसभा का अगला स्पीकर कौन बना है? तो आंसर होगा कुलदीप सिंह पठानिया। तो कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और भटियात से 5 बार के विधायक कुलदीप सिंह पठानिया ये हिमाचल विधानसभा के अगले स्पीकर बने हैं। वे हिमाचल प्रदेश के 18वें स्पीकर होंगे। बाकी आप जानते हो अभी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के एमडी सीईओ बने थे सुंदर रमन राममूर्ति, केवीआईसी के सीईओ बने थे विनीत कुमार और ओएनजीसी के नए अध्यक्ष बने हैं अरुण कुमार सिंह। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी जनवरी 2023 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस राज्य में 18वें राष्ट्रीय स्काउट और गाइड जम्बूरी का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा राजस्थान। तो अभी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने अभी 4 जनवरी 2023 को राजस्थान के पाली जिले के रोहट में जम्बूरी का उद्घाटन किया और राजस्थान ने 66 सड़सठ साल के बाद जम्बूरी की मेजबानी की है। इसमें देश भर के 35,000 से ज्यादा स्काउट और गाइड ने पार्टिसिपेट लिया और निम्बली गांव में 220 हेक्टेयर क्षेत्र में सभी सुविधाओं के साथ एक स्मार्ट जम्बूरी गांव स्थापित किया गया और कार्यक्रम स्थल पर 3500 टेंट लगाए गए। अब बात राजस्थान की है तो ये रहा मैप में राजस्थान। देखो, राजस्थान की कैपिटल जयपुर है, जयपुर को ही पिंक सिटी कहा जाता है और अभी 2019 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसको शामिल किया गया था यूनेस्को की। और याद रखना, भारत का तो दूसरा और विश्व विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये जयपुर में ही बन रहा है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं, यहाँ के गवर्नर हैं कलराज मिश्र। इन्होंने एक बुक भी लिखी है, संविधान, संस्कृति और राष्ट्र नाम से। अभी आपको याद होगा, इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना शुरू की है राजस्थान ने। इसमें सौ दिन का रोजगार दिया जाएगा शहरी बेरोजगारों को। अभी भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित डिजिटल लोक अदालत कहाँ पे शुरू हुई? राजस्थान में। और याद रखना, एक बिहारी पुरस्कार है, ये राजस्थानी लेखकों को मिलता है। तो अगर पूछे 2022 का जो बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार है ये किसे मिला? डॉक्टर माधव हाड़ा को, पचरंग चोला पहर रखी री के लिए। और 2021 के लिए जो इकतीसवां मिला है वो है मधु कांकरिया को, हम यहाँ थे के लिए। पुष्कर मेला ये आपका राजस्थान में लगता है, और पुष्कर महोत्सव पूछेंगे तो आंसर होगा कश्मीर में लगता है। दोनों में अंतर याद रखना। और स्टेच्यू ऑफ बिलीव यानी कि भगवान भगवान शिव जी की ये मूर्ति है, 369 फीट ऊंची है। कहाँ पे बनी है? राजस्थान के राजसमंद जिले के नाथद्वारा में। और सभी को मुफ्त स्वास्थ्य बीमा देने वाला पहला राज्य राजस्थान है। उस योजना का नाम है चिरंजीवी योजना, जिसमें बीमा राशि को पांच लाख रुपए से बढ़ा के दस लाख रुपए कर दिया गया। और भारत का पहला महिलाओं के द्वारा संचालित सहकारी Bank ये राजस्थान में खुलेगा, राजस्थान महिला निधि के नाम से। और भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत ये राजस्थान में शुरू की गई। एक आंचल अभियान ये भी राजस्थान में शुरू हुआ था। गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष स्वास्थ्य देखभाल अभियान था ये। और हमारे जो लोकसभा स्पीकर हैं ओम बिरला जी, उन्होंने कोटा में सुपोषित माँ अभियान 2.0 को शुरू किया था। बाकी आप जानते हो जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा शुरू करने वाला देश का पहला राज्य ये राजस्थान ही है। जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य राजस्थान है। और राजस्थान में कितनी रामसर साइट हैं? तो दो हैं, सांभर केवलादेव नेशनल पार्क। अभी राज्य का चौथा और देश का बावनवा टाइगर रिजर्व ये राजस्थान का रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य बना, जो कि बूंदी में है। और अगर आप लोगों ने अभी 2022 में जितनी भी आपकी युद्ध अभ्यास मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है उनका एक स्पेशल वीडियो बना करके मैंने आप लोगों को दिया था। और वहां पे मैंने आपको बताया था कि सबसे ज्यादा एक्सरसाइजेज आप देखोगे तो राजस्थान में हुई है। कौन कौन सी हुई एक बार फिर से हम रिवाइज कर लेते हैं। देखो, हमने ऑस्ट्रेलिया के साथ जो ऑस्ट्रा हिंद नाम का एक्सरसाइज किया था, कहाँ पे? राजस्थान में। हमने फ्रांस के साथ गरुड़ अभ्यास किया था राजस्थान में। हमने ओमान देश के साथ में ईस्टर्न ब्रिज नाम का एक्सरसाइज किया था राजस्थान में। ओमान के साथ अल नगाह नाम का एक्सरसाइज भी किया था राजस्थान में। हमारी इंडियन एयरफोर्स ने वायु शक्ति अभ्यास का आयोजन किया था राजस्थान में। और भारतीय सेना के दक्षिण पश्चिम कमान ने शत्रु नाश अभ्यास किया था राजस्थान में ही, स्थान में ही। और इसी तरह से मैंने आपको वहां पे भी याद करवाया था। तो अभी तक आपने वो युद्ध अभ्यास वाला Topic Wise जो वीडियो है वो नहीं देखा तो देखना जरूर, बहुत हेल्पफुल होगा आपको आपके एग्जाम में, पक्का नंबर दिला के जाएगा वो वीडियो। और पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करना। अभी हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में नासा के अपोलो 7 मिशन के अंतिम जीवित अंतरिक्ष यात्री का भी निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो आंसर होगा वॉल्टर कनिंघम। वॉल्टर कनिंघम ये नासा के अपोलो मिशन के पहले सफल मानवयुक्त अंतरिक्ष अभियान के चालक दल के अंतिम जीवित अंतरिक्ष यात्री थे, जिनका अभी 90 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। अपोलो 7 ये अपोलो अंतरिक्ष यान की पहली चालक दल की उड़ान थी, जिसे 1968 में भेजा गया था और अपोलो मिशन के जरिए ही अंतरिक्ष यात्रियों को आगे चलकर चंद्रमा की सतह पर उतरना संभव हो सका। अच्छा, निधन से कुछ संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्न आपको रिवाइज करवाते हैं। जैसे कि आपसे पूछा जाए कि अनाथ बच्चों की मां के नाम से मशहूर थी सिंधु ताई सपकाल, इनका निधन हो गया। और स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता कौन थे जिनका निधन हो गया? श्याम सरन नेगी। अभी देश के स्टील मैन के नाम से मशहूर थे जमशेद जे ईरानी, इनका निधन हो गया। दुनिया के सबसे गंदे गंदे आदमी थे अमो हाजी, इनका निधन हो गया, वे ईरान से थे। भारतीय इंटरनेट के जनक का निधन हो गया, उनका नाम है B K Singhal. National commission for women यानी कि राष्ट्रीय महिला आयोग की पहली अध्यक्ष थी जयंती पटनायक, उनका निधन हो गया। पॉन्ड मैन के नाम से मशहूर थे कलमाने कामेगोड़ा, ये कर्नाटक से थे, इनका निधन हो गया। भारत की पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट कौन थी? डॉक्टर एस पद्मावती, इनका निधन हो गया। भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक का भी निधन हो गया, उनका नाम क्या था? शारदा मेनन। और एक रुपए के डॉक्टर के नाम से कौन मशहूर थे जिनका निधन हो गया? तो सुशोभन बंदोपाध्याय, ये पश्चिम बंगाल से थे। बाकी ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी के जनक कहे जाते थे दिलीप महलानाबिस, इनका भी निधन हो गया। कन्नड़ के कबीर के नाम से कौन फेमस थे? इब्राहिम सुतार, इनका भी निधन हो गया। याद रखना 2022 में पद्मश्री के लिए चुना गया था एक बंगाली गायिका को, लेकिन उन्होंने लेने से मना कर दिया और उनका निधन हो गया। उनका नाम पूछा जा सकता है, संध्या मुखर्जी नाम था। और फाइबर ऑप्टिक्स के जनक कौन थे? नरिंदर सिंह कपानी, उनका निधन हो गया। भारतीय सार्वजनिक उपक्रमों के जनक इंडियन पब्लिक सेक्टर यूनिट्स के फादर कहे जाते थे डॉक्टर वी कृष्णमूर्ति, उनका निधन हो गया। संतूर वादक थे भजन सोपारी, उनका भी निधन हो गया, सूफियाना घराने से ताल्लुक रखते थे। इसी तरह से याद रखना पंडित बिरजू महाराज कत्थक से संबंधित थे, लखनऊ घराने से, उनका भी निधन हो गया। और एक और संतूर वादक थे पंडित शिव कुमार शर्मा, उनका भी निधन हो गया। तो ये निधन यानी कि ऑबिचुरी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, इनको ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी जनवरी 2023 में सुमित्रा सेन का निधन हो गया, उन्हें किस वर्ष पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा संगीत महासम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा 2012 में। तो अभी जनवरी 2022 में रविंद्र संगीत की प्रख्यात प्रतिपादक थी सुमित्रा सेन, जिनका भी निधन हो गया। 2012 में पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा संगीत महासम्मान पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया था। अभी आपने पढ़ा था टाटा सन्स के पूर्व निदेशक आर के कृष्ण कुमार का भी निधन हो गया था और ब्राजील के महान फुटबॉलर पेले का भी अभी निधन हो गया। ये नाम भी ध्यान में रखना, आप पढ़ते आगे। फिर बताओ, अभी रक्षा मंत्रालय के द्वारा कितनी के नाइन वज्र ट्रैक सेल्फ प्रोपेल्ड हॉवित्जर तोपों को खरीदा जा रहा है? तो आंसर होगा सौ। तो अभी रक्षा मंत्रालय सौ और के नाइन वज्र ट्रैक्ड सेल्फ प्रोपेल्ड हॉवित्जर तोपों को खरीद रहा है। किससे खरीद रहा है? को मतलब कौन बना रहा है इसे? तो लार्सन एंड टुब्रो से। सो हम अभी फिर से खरीद रहे हैं, मतलब सो हम ऑलरेडी ले चुके हैं 2021 में ही। ये के नाइन थंडर प्लेटफॉर्म पूरी तरह से वेल्डेड स्टील कवच सुरक्षा सामग्री से बना है। लार्सन एंड टुब्रो ये बना रहा है इसे, लेकिन इससे पूछा जाए किस देश की टेक्निक को यूज करा, तो साउथ कोरिया की टेक्निक को। अब आपको बताएं हम लोग क्या करेंगे, कल के Current Affairs के क्वेश्चंस का क्विक रिवीजन कर लेते हैं, फिर होमवर्क क्वेश्चन देखेंगे और सेशन को एंड करेंगे। तो बताओ, संपर्क क्रांति एक्सप्रेस ट्रेन का नाम बदल के क्या किया जाएगा? अक्षरधाम एक्सप्रेस। विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? 4 जनवरी को। फिर बताओ, अभी किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना को शुरू किया? मध्य प्रदेश ने। फिर बताओ, अभी संविधान पार्क कहां पे स्थापित किया गया? राजस्थान में। और अभी किस राज्य के जागा, ये जग नहीं है जागा है, जागा मिशन ने वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 को जीता, तो आंसर होगा उड़ीसा। इसे करेक्ट कर लेना, जग मिशन हमने पढ़ा था, जग नहीं है जागा है, तो आंसर इसका उड़ीसा होगा। फिर बताओ, अभी गृह मंत्रालय ने भूमि और रोजगार सुरक्षा उपायों पर चर्चा करने के लिए एक समिति का गठन किया, इस समिति की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? तो आंसर होगा नित्यानंद राय। अभी किस राज्य में गान नगाई उत्सव मनाया गया? तो आंसर होगा मणिपुर में। फिर बताओ, अभी जनवरी 2023 में ढाका साहित्य महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ? तो आंसर होगा 10वां। और बताओ, अभी किसने कवास सूरत में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग ऑपरेशन शुरू किया? तो आंसर होगा NTPC. अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो कल आपसे पूछा था सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? तो आंसर होगा शिवा चौहान। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। और गाइज एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ, सेशन अगर पसंद आया, लाइक नहीं करा भूल जाते हो तो याद दिला दिया है, अब तो लाइक कर देना, और अपने दोस्तों के साथ में या जो भी आपका स्टडी ग्रुप है प्लीज एक बार वहां पे इसको शेयर जरूर करना। इन सभी का आपकी प्रैक्टिस के लिए क्विज बना करके अपलोड कर दिया जाता है आपकी crack EXAM Application पे, वहीं पे इनके PDF भी आपको मिल जाएगी। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।